Hello and welcome to Max Study YouTube channel. आज इस वीडियो में मैं आपको जो NCERT CBSE जो केवीएस में जो बुक पढ़ाई जाती है इंग्लिश मीडियम के लिए, उसमें जो EVS है एनवायरमेंटल साइंस, उसका जो चैप्टर नंबर वन है Senses, उसके जो क्वेश्चन आंसर्स हैं वो आपको पूरे क्वेश्चन आंसर सोल्व करके दिखाऊंगा। और अगर आपको वो चैप्टर पढ़ना है तो इसका जो एक नंबर भाग है वीडियो का वो आप जरूर देखें, उसमें आपको डिटेल एक्सप्लेन करके पूरी तरह अच्छा चैप्टर आपको पढ़ाया गया है। और इसमें आपको क्वेश्चन आंसर्स, अगर आप हिंदी मीडियम से तैयारी कर रहे हैं तो हिंदी मीडियम के लिए इसके लिए दूसरी वीडियो है जो आप देख सकते हैं। ठीक है, हम क्वेश्चन आंसर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है इसमें जो question number one, how did the ant know their other ant were are not from group. आपको इस ये चैप्टर पढ़ा होगा, उस चैप्टर में आया था कि चींटियां आपने दूसरी चींटी को कैसे पहचानती हैं कि ये चींटी हमारे ग्रुप से है या अलग ग्रुप से है। Ants and other animal have different senses, क्योंकि एंट्स और कुछ एनिमल्स होते हैं उनके पास अलग सेंसेस होती हैं, वो उसकी स्मेल से पहचान लेती हैं कि ये हमारे ग्रुप से है या ग्रुप से नहीं है। तो वो किससे पहचानती हैं? They have different senses and sense of smell, sense of smell, sense of smell से वो पहचान लेती हैं कि ये चींटी हमारे ग्रुप की है या नहीं है। देन क्वेश्चन नंबर दो, ये क्वेश्चन नंबर दो है, how did the guard ant recognise their ant. जो एंट होती है जो उसके होल की रखवाली कर रही होती है वो कैसे पहचानती है कि ये चींटी हमारे ग्रुप से है या दुश्मन ग्रुप से है। The guard could recognise ant because of smell, तो ये इसका भी यही आंसर आएगा। तो जो गार्ड एंट होती है वो स्मेल से ही पहचान लेती है कि कौन से इसके ग्रुप के हैं या नहीं है। ठीक है, आगे हम अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में आएगा ट्राई दिस एंड राइट। तो ये आपको चैप्टर में दिया गया था कि आपको ट्राई करना है ये, इसमें क्या करना है आपको, ड्रॉप सम शुगर, जैगरी और anything sweet on the ground and ant will come. तो आपको ये देखना है कि आपको कुछ शुगर या जैगरी, जैगरी का मतलब होता है गुड़ या कुछ भी मीठा आपको ग्राउंड पे गिरा देना है। तो आपको देखना है कि उसमें चींटियां हैं वो कितनी देर में आती है, how long it takes ant to come. तो it take fifteen to twenty minute to come, दस से पंद्रह मिनट में चींटियां वहां पे आ जाती हैं। ठीक है, हम आगे बात करते हैं। उसके बाद में ये अगला क्वेश्चन है हमारा, did you ant come first in group और एंट कम टुगेदर। तो इसमें पूछा गया है आपसे कि एक चींटी पहले आती है या उसका ग्रुप आ जाता है, पहले एक चींटी आती है, तो आपको यस करना है। One ant come first and followed by the group of ants, आपको एक चींटी पहले आती है उसके बाद उसका पूरा ग्रुप आ जाता है। How did the ant do with the food, What did the ant do with the food? ये जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें दिया गया है कि चींटियाँ उस खाने के साथ क्या करती हैं। The ant carried the food their hole, वो चींटियाँ उस खाने को अपने बिल में ले जाती हैं। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं जो फोर्थ क्वेश्चन है, where do they do their, they वो उसको कहाँ ले जाती हैं? They go to their hole from the there, वो अपने बिल में ले जाती हैं उस खाने को। उसके बाद हम बात करते हैं जो क्वेश्चन नंबर पाँच है, इसमें ये दिया गया है कि do they move in the line, क्या वो एक लाइन में चलती हैं? Yes, they move in a line. उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, observe how do ant move, ant climb on the pencil. अगर ये बोला गया था आपको, अगर वो एक लाइन में चल रही है, आप उसके बीच में एक पेंसिल रख देते हैं तो क्या होगा? They climb on the pencil and still move in the line. वो एक पेंसिल के ऊपर चढ़ेंगी और फिर भी एक लाइन में चलती रहेंगी। Now you can guess why the ant behave like that, they block their path. तो आपको पता लगा कि जो चींटियाँ हैं, आपने उसका रास्ता रोक दिया अपनी पेंसिल से, फिर भी वो एक लाइन में क्यों चलती रहती है। This the ant move in a leave leaves in smell of ground. वो आगे जो एंट, एंट जा रही है, जो चींटी जा रही है, वो उसके एक स्मेल छोड़ती है और पीछे आने वाली एंट उसको उस स्मेल को सूंघते सूंघते उसके पीछे चलती रहती है, वो चाहे किसी भी चीज पे चढ़ जाए, तो उसी तरह से वो चलते रहते हैं। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, have you ever been troubled by mosquitoes. आपको कभी मच्छरों ने तंग किया होगा? आप अंधेरे में बैठे हुए हैं फिर भी मच्छर आपको काटने लगते हैं, तो आपको कैसे पता लगेगा कि मच्छर आपको कैसे पहचानते हैं? तो आपको आंसर देना है, the mosquito can recognise smell of your body. आपकी जो बॉडी की स्मेल होती है उससे पहचान लेते हैं, और या जो बॉडी का जो हीट होती है उससे भी वो पहचान लेते हैं। हैव यू एवर सीन, आपने कभी डॉग को देखा है? Dog, have you ever seen dog sniffing air then the think और ट्राई टू स्मेल. आपने कुत्ते को, आप कुत्ते को घुमाने ले जाते होगे तब आपने देखा होगा कि कुत्ता वहाँ पे कुछ सूंघता है, फिर वहाँ पे यूरिन करता है, पोटी करता है और पैर से कुछ मिट्टी उठाता है, वो अपना एरिया मार्क कर रहा होता है वहाँ पे। इन, uh, ये क्वेश्चन यहाँ पे आपको लिखना है, in what way the human being use their special sense in the smell of dog. यहाँ पे दिया गया है कि आदमी जो कुत्ते की जो सूंघने की शक्ति है उससे कैसे फायदा उठा सकता है, तो आपको पता लगाना है आदमी उससे बाय कैचिंग द क्रिमिनल. आपको क्रिमिनल के कपड़े एक बार उसको सूंघा दो, वैसी स्मेल वाले आदमी को वो पहचान लेगा, तो क्रिमिनल को कैच करने में काम आता है। बाय डिटेक्टिंग स्टोलन गुड्स, जो सामान आपका गुम हो गया है उसको ढूँढने में मदद करते हैं dog. And by detecting bombs, कई बार क्या होता है कि एक कुत्ते को बॉम्ब की स्मेल आ, आती है तो वो बॉम्ब डिटेक्ट करने में भी काम आता है। ठीक है, हम आगे चलते हैं। आगे का जो क्वेश्चन है, ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, इसमें दिया गया है when do you find your sense of smell smell helpful to you, for example like to know by smell by food and gone as the something is buried. आपको किस तरह से पता लगता है कि कौन सा खाना हमारा खराब हो गया है, कौन सा खाना अच्छा है और कौन सा खाना हमारा जल रहा है? तो आपको पता लगाना पड़ेगा ये, आपको उसकी जो स्मेल आती है खाने की, जब कोई खाना जल जाता है तो उसकी खाने की स्मेल से ही हमें पता लग जाता है कि खाना जल गया है। Apart from the smelling bad food for burning object, recognize the smell by the tasty food, perfume, insects, flower, sweet, cloth, gas leak. आपके किचन में जब गैस लीक करती है तो उससे भी आपको पता लग जाता है। फिर है क्वेश्चन आपका, कौन सी स्मेल आपको अच्छी लगती है, कौन सी स्मेल आपको खराब लगती है। फूड, खाने की स्मेल आपको अच्छी लगती है, परफ्यूम की स्मेल आपको अच्छी लगती है, फ्लावर की आपको अच्छी लगती है, जो अगरबत्ती है उसकी स्मेल अच्छी लगती है, और जो फ्रेश एयर है वो भी आपको अच्छी लगती है। और खराब कौन सी लगती है? गार्बेज, डेड फिश, मरी हुई मछली, काउ डंग, काउ डंग मतलब गाय का गोबर। देन स्मेल एंड यूरिन, जो यूरिन से जो स्मेल आती है वो भी बहुत गंदी होती है। एंड द स्टेल एयर, जो खराब हवा होती है उसकी स्मेल भी काफी गंदी होती है। ठीक है, नेक्स्ट हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में दिया गया है do do your friend by similar answer, yes. Do you find out from the smell of clothes your family member. इसमें दिया गया है कि आप अपने फैमिली मेंबर की जो स्मेल है उससे उसके कपड़े पहचान सकते हैं। Yes, I can recognise the cloth of my family members. Family member के जो कपड़े होते हैं उससे मैं पहचान सकता हूं कि ये कपड़े मेरे परिवार के हैं। थिंक एंड डिस्कस। अभी जो क्वेश्चन है, जो दीपक नाम का एक लड़का होता है, जो सुशीला उसकी बहन होती है उसके पास छोड़ के जाती है, और सुशीला की अपनी एक लड़की होती है। तो इसका क्वेश्चन है ये आपको, Sushila covered her nose when the clean Deepak nappy. Sushila ने अपना नाक कवर किया जब दीपक की नैपी बदली, and but is is not covered when he has change nappy of this daughter. उसने अपने लड़की की जब नैपी चेंज करी तो उसने चेंज नहीं, नाक को नहीं ढका। ये क्या है कि दूसरे आदमी से आपको ज्यादा स्मेल आती है। Do you feel when you walk near heap of garbage think the children who spend a whole day in the picking. तो ये ये क्वेश्चन आपको जवाब देना है। आप जब जो कूड़े का ढेर होता है उसके पास से गुजर रहे होते हैं तो आपको बहुत बहुत ज्यादा बदबू आती है, और चिल्ड्रंस, कुछ बच्चे होते हैं जो वहीं पे कूड़े के ढेर में काम कर रहे होते हैं, तो उनको their mind get offend to the smell. तो इसका आंसर ये है, their mind do get offended by the smell. उनका जो दिमाग होता है, उनके दिमाग उस जो स्मेल है उसका आदी हो गया है, इसलिए उनको स्मेल नहीं आती है। हम भी सारे दिन उस कूड़े के ढेर के पास रहेंगे तो शायद हमें भी वो बदबू बुरी नहीं लगेगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला क्वेश्चन है ये, In a small good or bad everything is way it once drop. ये कुछ जो क्वेश्चन नंबर तीन है, in a small good or bad everyone is the same, it doesn't depend on the each of feel about it, it depend on the how the person think about the particular smell, but some smell can always be bad और मोस्ट ऑफ द पीपल। ये कुछ जो क्वेश्चन दिया गया है ये इसका आंसर है। Let us see. Then write the name of the bird which eye in front of head. तो ऐसा कौन सा बर्ड है जिसकी आंखें आंख आदमी की तरह सामने होती हैं? तो वो होता है ओवल। ओवल मतलब उल्लू। उल्लू की जो आंखें होती हैं वो आदमी की तरह आगे की तरफ होती हैं, चेहरे पे होती हैं। Write the name of birds have eyes their side of the head. यहाँ पे आपको जो कौन सा पक्षी है जिनकी आंखें साइड में होती हैं, तो ये सारे जो बर्ड्स हैं पीजन, क्रो, स्पैरो, ईगल्स, इनकी आंखें साइड में होती हैं। Then looking at the both the eyes, could you see the friend's action without moving the neck? No, I couldn't see. इसमें दिया गया था कि आपको एक आंख बंद करनी है और आपका दोस्त उस साइड से आपका दोस्त एक्शन करेगा तो आपको पहचानना है कि वो क्या कर रहा है, तो आप एक आंख से नहीं देख पाएंगे, आपको गर्दन घुमानी पड़ेगी, उसी के साथ है। फिर ये बात है, सेकंड क्वेश्चन है, इसमें दिया गया है now you look at the action, open both the eyes. आपको गर्दन घुमानी है, looking in both the eyes, आपको दोनों आंखों से देखना है आपको। Now toss a small ball, आप बॉल उछालनी है और पहले दोनों आंखों से उसको पकड़ना है और फिर एक आंख बंद करके उसको पकड़ना है, तो आपको डिफरेंस पता लगेगा इसमें, ये डिफरेंस आपका। उसके बाद imagine how could you able to eyes place in your ear. अगर आपको कैसा महसूस होगा जब आपकी आंखें आपके कान के जगह चली जाए और आपका कान आंखों की जगह आ जाए। तो if there is this eye side of your head you could see from left right, आप लेफ्ट साइड से भी देख सकते हैं आपकी गर्दन को बिना घुमाए। जो वल्चर्स होते हैं, काइट, बर्ड्स, ईगल्स, इनकी तरह आप काम कर सकते हैं। Now you guess what distance eagle can sky. तो आपको ये बताना है कि जो ईगल्स है वो आसमान में कितनी दूर से आपकी रोटी को देख सकता है। तो हाफ किलोमीटर, हाफ किलोमीटर से दो किलोमीटर के बीच में आपकी रोटी को वो देख सकता है। आगे जो क्वेश्चन है, name the ten animals whose ear can see. वो दस एनिमल के नाम आपको लिखने हैं जिनके कान आप देख सकते हैं। Dog, cow, cat, buffalo, rabbit, elephant, lion, zebra, giraffe और माउस। माउस के भी कान आप देख सकते हैं, यस। और टेन आपको वो लिखने हैं जिनके कान बड़े बड़े होते हैं, कान बड़े बड़े होते हैं। तो ये क्या है, दूसरा क्वेश्चन जो है ये है एलिफेंट। एलिफेंट के कान बड़े होते हैं, रैबिट, रैबिट के कान बड़े होते हैं, काऊ, बफेलो, डॉग, इनके सभी के कान बड़े होते हैं।
फिर आपको ये सोचना है, is there is some link between the size of animal and ear of animal. उनका जो कान का साइज और उससे सुनने की शक्ति पे क्या फर्क, क्या होता है। तो आपको is a possible link between the size of animal and hearing the animal अभी कराया, यानी कि जिस एनिमल के कान बड़े हैं वो ज्यादा अच्छे से सुनता है और जिसके कान छोटे हैं वो कम सुन पाता है। इसी तरह ये सारे क्वेश्चन आपको करके देखने हैं। और आपको ये डेस्क वाला है, ये दिया गया है कि आपको डेस्क के ऊपर कान रखना है, उसके ऊपर ठक ठक की साउंड करना है तो आपको पता लगेगा। फिर आपको बताया कि डॉल्फिन कैसे साउंड को पहचानती है। फिर ये स्लीपिंग वाला जो क्वेश्चन है, ये कितने घंटे सोते हैं। काऊ, आंसर दिया गया है काऊ चार घंटे सोती है, गाय है वो चार घंटे सोती है। देन पाइथन जो शेर, जो सांप है वो करीब अठारह घंटे सोता है, जिराफ दो घंटे सोता है, कैट बारह घंटे सोती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। ये जो क्वेश्चन है, when you see different animal you have questions about the make the list of such ten animals. आपको दस ऐसे एनिमल्स की लिस्ट बनानी है जो आपको अलग से लगे। Yes, they have different animals have different questions and the, the following. Can they walk with each other? Yes. They understand your language? No. Can they see, uh, see colours? No, वो ब्लैक एंड व्हाइट देख सकते हैं। How do they doing night? वो रात में क्या, वो रात में भी देख सकते हैं। How do they sense danger? वो डेंजर जो चिल्ला के ना क्राई करके एक दूसरे को इशारों में समझाते हैं उसको। How do they know something is food for them? वो उसका भी उसका उनका एक इशारा होता है, उससे वो पहचान लेते हैं। How do they feel when the member of your family get injured? उनकी परिवार का कोई सदस्य जब इंजुरी हो जाता है तो वो अलग तरह का एक साउंड निकालते हैं और उससे उनको पहचान आ जाता है। Why only some of them can pet animals? फिर ये जो क्वेश्चन है find out where are the such national park in India. तो आपको ये नेशनल पार्क के बारे में यहाँ पे लिखना है। तो मैं आपको नेशनल पार्क के नाम बता देता हूँ। कान्हा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में है, काजीरंगा नेशनल पार्क आसाम में है और गिर नेशनल पार्क ये गुजरात में है, जहाँ पे टाइगर, अलग तरह के टाइगर पाए जाते हैं। काजीरंगा में जो, पानी में जो रहता है राइनोसोस वो पाए जाते हैं और कान्हा नेशनल पार्क में भी। Then Ranthambore national park Rajasthan में जो है इसमें भी टाइगर पाए जाते हैं। नांगलहोर नेशनल पार्क ये मशहूर, ये कर्नाटका में है। And Palamuru national park Jharkhand, ये झारखंड में है।
Give the example of your, ये इसी के साथ ये जो लास्ट क्वेश्चन है एग्जाम, ये जो क्वेश्चन है इसको आपको ध्यान से देखना है। Give example of animal that you may have a very strong sense of sight, hearing और स्मेल। आपको ऐसा एक एनिमल ढूंढना है जिसको बहुत अच्छी देखने की पावर है, सूंघने की पावर है और हियरिंग सुनने की पावर भी है। तो पुलिस ऐसे इन जानवर को यूज कर सकती है, वो उससे सूंघने के लिए यूज कर सकती है और उससे dog can hear the finest sound, ऐसे मस्कीटो कैन। तो इसी तरह से आपको बताना है ये। इसी के साथ ये चैप्टर यहाँ पे खत्म होता है। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for this video. अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, informative लगी हो, आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और, और भी आप वीडियो चाहते हैं तो हमारे इसमें ज़रूर लिखिए अगर कोई गलती है तो। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।